नमस्कार, मैं advocate vikas yadav एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सबका एक नई वीडियो में। देखिए, कुछ बच्चों का डाउट था, कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर हमारे बिल्कुल बाउंड्री लाइन पे मार्क्स है, यानी कि अगर वो जनरल और ओबीसी हैं तो उनके 44, 43 नंबर हैं, और अगर एससी एसटी की बात करें तो उनके 38, 39 नंबर है। तो सर हमारा क्या होगा, हमारे कोई चांस है या नहीं पास होने के, तो वो हमें बता दीजिए। तो भाई मेरे को ये लगता है कि भाई चांस हैं, बिल्कुल चांस हैं, वो डिपेंड करता है कि aibe कैसे रिएक्ट करता है जो ऑब्जेक्शन रेज करें स्टूडेंट्स ने, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कैसे आपके चांस बन सकते हैं। ठीक है, देखिए जो आपकी नोटिफिकेशन थी AIBE 18 की, उसमें साफ-साफ लिखा हुआ था कि जनरल और ओबीसी के जो बच्चे हैं उनको भाई 100 में से 45 नंबर लेने होंगे। ये कोई मेरिट बेस्ड एग्जाम नहीं है, इसमें मेरिट नहीं निकलेगी, ये क्वालिफाइंग एग्जाम है। यानी आपको 45 नंबर आप ले लोगे, 45 या 45 से ज़्यादा नंबर आप ले लोगे, जनरल ओबीसी हो आप, तो भाई आप पास कर जाओगे इस एग्जाम को, आपका जो रिजल्ट आएगा उस पर पास लिखा आ जाएगा। ठीक है, अगर आप एस सी एस टी हो तो आप 40 मार्क्स आपको चाहिए मिनिमम, 40 या 40 प्लस वाले हो आप, तो भाई आपके रिजल्ट में पास लिखा आ जाएगा, सिंपल सी बात है। ठीक है, कोई मेरिट बननी है नहीं इसमें। लेकिन दिक्कत कब आ रही है कि भाई जब इन्होंने आपकी आंसर की दी, अभी 12 तारीख को जब आंसर की दी, 10 तारीख को एग्जाम था, तो उसमें काफ़ी क्वेश्चंस में एरर था। ठीक है, क्वेश्चंस में एरर था, और वो ऐसे एरर थे कि क्वेश्चन या तो उन्हें डिलीट करना पड़ेगा, या फिर ग्रेस मार्क्स देने पड़ेंगे हर एक बच्चे को, या फिर कुछ क्वेश्चंस में एक से ज़्यादा ऑप्शन करेक्ट थे, यानी दो ऑप्शन करेक्ट थे। तो ऐसे केसेस में aibe कैसे रिएक्ट करेगी, उस केसेस में कट ऑफ पे क्या असर पड़ेगा, वही हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो अब देखिए कि ऐसे केस में कट ऑफ चेंज हो सकती है, माइट भी, ठीक है, देयर इज पॉसिबिलिटी कि उन बच्चों का भी पास हो सकता है जो बाउंड्री लाइन पे हैं। देखिए अब क्या करेगी aibe, जो आपने ऑब्जेक्शन रेज करे हैं उनको अच्छे से एनालाइज करेगी। होता क्या है कि ऑब्जेक्शन रेज करने कोई फीस होती नहीं है, तो क्या करते हैं बच्चे, बच्चे एक बच्चा 20 20 25 25 क्वेश्चन ऑब्जेक्शन कर देता है। ठीक है, अब aibe वालों को तो भाई सारे क्वेश्चन जो ऑब्जेक्शन रेज करें एक बार एनालाइज तो करने पड़ेंगे। बच्चे कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने 50 क्वेश्चन भी कर दिए होंगे कि जी हमारा तो, हमारे अकॉर्डिंग तो ये आंसर होना चाहिए, आपने गलत दिया, आपकी आंसर की गलत है। लेकिन एक्चुअल में अगर देखें तो हम तीन क्वेश्चन तो 100% गलत हैं ही। ठीक है, जो मैंने अपना एनालाइज वीडियो बनाया था आंसर की के रिगार्डिंग, तीन क्वेश्चन तो 100% गलत हैं ही। अगर इक्का दुक्का और मान ले हम तो 5 क्वेश्चन हो सकते हैं, 4 से 5 क्वेश्चन गलत हो सकते हैं, इससे ज़्यादा क्वेश्चन गलत होने की संभावना है नहीं। तो aibe टाइम लेगी, उसको एनालाइज करेगी, हर एक क्वेश्चन का जो जिन बच्चों ने ऑब्जेक्शन रेज किया उसको ऑब्जर्व करेगी, इसीलिए वो टाइम थोड़ा ज़्यादा लग रहा है कि आंसर की 12 को आ गई, लेकिन फाइनल रिवाइज्ड आंसर की आने में टाइम लग जाएगा एक डेढ़ महीना और। ठीक है, तो अब aibe क्या करेगा, जब फाइनल रिवाइज्ड आंसर की बनाएगा तो उसके बाद आपके सामने कितनी पॉसिबिलिटीज होंगी।
एक कंडीशन ये होगी कि वो जो आपने ऑब्जेक्शन रेज किया है उसको नहीं मानेंगे, कह देंगे हम आपका ऑब्जेक्शन नहीं मानते हैं, आपने गलत ऑब्जेक्शन रेज किया है, हमारे अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का यही आंसर है जो हमने 12 तारीख को आंसर की दी थी, उसके अंदर जो हमने ऑप्शन दिया था वही इसका एक्यूरेट आंसर है, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है। यानी कि आपने यहाँ पे जो ऑब्जेक्शन रेज किया था उस क्वेश्चन का वो यहाँ पे फेलियर कर गया है, ठीक है, वो कोई काम आपके आया नहीं है। दूसरी कंडीशन क्या है कि भाई वो अपनी गलती मान लेंगे, जी भाई हमसे गलती होगी, थोड़ा माफ़ कर दीजिए, हमारा जो टाइपिस्ट था उससे गलती होगी, वो ऑप्शन बी कर दिया उसने, बाकी करना था सी आंसर, सी आंसर उसका राइट आंसर था। तो ऐसे में वो अपनी गलती मान लेंगे, जहां पे साफ साफ लिखा है on the face of record, law में एक वर्ड यूज किया जाता है on the face of record, अगर कोई चीज़ दिख रही है कि हाँ भाई गलती है, एरर है, तो वहां पे वो मान लेंगे कि हाँ यार गलती होगी हमसे, माफ़ कर दीजिए। तो ऐसे केसेस में उन बच्चों को नंबर दे दिया जाएगा, केवल उन्हीं बच्चों को नंबर दिया जाएगा जिनका फाइनल रिवाइज्ड आंसर की में चेंज करने के बाद जो ऑप्शन दिया गया है वो ऑप्शन उन्होंने मार्क किया गया। अब मान लो जो 12 तारीख को आंसर की आई थी उसमें उस बच्चे ने बी मार्क किया था और उसने बी मार्क करके अपने मार्क्स ऐड कर लिए, ठीक है, प्लस वन उसने जोड़ लिया, लेकिन जो फाइनल रिवाइज्ड आंसर की आई उसमें सी करेक्ट आंसर था। तो अब भाई उस बच्चे को अपना माइनस वन करना पड़ेगा और जिस बच्चे के बेचारे ने अपना मार्क्स नहीं जोड़े थे उसको प्लस वन करना पड़ेगा। तो ऐसे यहाँ पर खेल बदलेगा इस कंडीशन से। थर्ड कंडीशन क्या है, क्वेश्चन ही डिलीट कर देगी कि भाई हमें कोई भी पंगा नहीं लेना, हमें कोई भी कमेंट्री देनी नहीं है, हमें इस मामले में उलझना ही नहीं है कि भाई कौन सा ऑप्शन सही है कौन सा गलत है, हम क्वेश्चन ही डिलीट कर देंगे, ठीक है, तुम भी खुश हम भी खुश सब खुश। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन डिलीट करेंगे ना उसमें काफ़ी आपकी जो वैरायटी है चेंज हो जाएंगे। सिनेरियो कट ऑफ का केवल और केवल डिलीट क्वेश्चन करेगी AIBE, तभी चेंज होगा, तभी आपका जो 100 वाला क्राइटेरिया है, 100 मार्क्स जो मैक्सिमम मार्क्स है वो डिक्रीज हो जाएंगे और कट ऑफ इसी के अकॉर्डिंग डिक्रीज होगी और किसी भी क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग कट ऑफ डिक्रीज नहीं होगी। फोर्थ कंडीशन क्या है, ग्रेस मार्क्स, कि भाई सबको हम एक एक नंबर दे देते हैं फ्री का, सब खुश रहो, दिवाली बोनस है सबको, सब एक एक नंबर ले जाओ अपने अपने, ठीक है। तो यहाँ पे भी AIBE है वो 100 ही क्वेश्चंस रखेगी, अगर क्वेश्चन डिलीट नहीं करती है तो वो ग्रेस मार्क्स दे रही है एक एक नंबर हर एक बच्चे को। तो आप मान के चलो कि जिस बच्चे के 44 नंबर थे और उसका फाइनल रिवाइज्ड आंसर की होने के बाद कोई भी इक्का दुक्का क्वेश्चन डिलीट नहीं हुआ, लेकिन उसको ग्रेस मार्क्स मिल गया एक नंबर का, तो उसके 45 नंबर हो गए, यानी वो पास हो गया, ठीक है। More than one correct option, Sita Gita वाला मामला है भाई, ठीक है, है ना, दोनों चीज़ें एक जैसी दिख रही हैं। यानी कुछ क्वेश्चन ऐसे थे, जैसे कि फैमिली लॉ में बात करूं मैं तो एक क्वेश्चन था ऐसा जिसमें दो ऑप्शन करेक्ट थे, ठीक है। अगर मोस्ट अप्रोप्रिएट की बात करें तो एक क्वेश्चन तो होना ही चाहिए, क्योंकि ये जब 12 तारीख वाली आंसर की देते हैं, फर्स्ट आंसर की देते हैं, उसमें केवल एक ही ऑप्शन देते हैं, लेकिन कई बार रिवाइज्ड आंसर की देते हैं तो उसमें मोर देन वन करेक्ट कर देते हैं। यानी कि अगर बी और डी उस ऑप्शन, उस क्वेश्चन का आंसर बी और डी करेक्ट है तो उन्हीं बच्चों को नंबर मिलेगा, ध्यान से सुनना, उन्हीं बच्चों को नंबर मिलेगा जिसने या तो बी डी बी मार्क किया है, ठीक, क्योंकि आप तो एक ही मार्क कर सकते थे ना ओ एम आर पे, या तो उसने बी किया है या उसने डी किया है, तो इन दोनों बच्चों को नंबर मिल जाएंगे। लेकिन जिस बच्चे ने ए और सी किया है उसको नंबर नहीं मिलेंगे। अगर उसने ए और सी करके अपने नंबर जोड़े थे तो उसको वहां पे फिर माइनस वन करना पड़ेगा फाइनल रिवाइज्ड आंसर की के बाद। कंडीशन वन, टू और कंडीशन फोर और फाइव की बात करें तो इन कंडीशंस में आपकी मेरिट लिस्ट जो है, आपके कट ऑफ मार्क्स है, वो सौ में से डिसाइड होंगे, आपका डिक्रीज नहीं होगा, ठीक है। मेरिट लिस्ट क्राइटेरिया सेम रहेगा जो आपका फोर्टी फाइव और फोर्टी है। लेकिन अगर क्वेश्चन डिलीट कर दिया जाता है तो वहां पे देखिए सिनेरियो कैसे बदलता है। फॉर एग्जाम्पल हम बात करें, लेट्स एज्यूम कि दो क्वेश्चन AIBE डिलीट कर देता है, यानी अब सौ में से आपके सामने नाइन्टी एट क्वेश्चंस रह गए, दो क्वेश्चन डिलीट कर दिए, एक दो क्वेश्चंस में अपने उसने आंसर अपना जो करेक्ट था वो मार्क कर दिया, कुल मिला के चार पांच क्वेश्चन में उसने ठीक किया, लेकिन दो क्वेश्चन डिलीट कर दिए। दो क्वेश्चन डिलीट करने का मतलब ये है, फाइनल आंसर की में जब आप देखोगे दो क्वेश्चन डिलीट किए गए हैं, येलो कलर या रेड कलर में लिखा आएगा उन क्वेश्चंस के सामने कि क्वेश्चन डिलीट है, ठीक है। तो उन कंडीशन में आपकी जो कट ऑफ है, आपकी जो मेरिट है, आपका जो पासिंग मार्क्स है, कुछ भी आप कह लीजिए, वो अब सौ में से नहीं आएंगे, वो अब नाइन्टी एट में से आएंगे। अगर दो क्वेश्चन डिलीट हुए, अगर तीन क्वेश्चन डिलीट होंगे तो नाइन्टी सेवन में से आएंगे। तो अगर आप सौ की बात करते हैं तो सौ में से फोर्टी फाइव परसेंट फोर्टी फाइव होता था, सौ का फोर्टी परसेंट फोर्टी होता था। लेकिन अगर हम फो-, अब फोर्टी फाइव परसेंट की बात करें तो वो फोर्टी फाइव परसेंट हमें नाइन्टी एट में से कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब यहाँ पे क्राइटेरिया जो है हमारा पासिंग मार्क्स का, अगर हम नाइन्टी एट का फोर्टी फाइव परसेंट देखें तो फोर्टी फोर पॉइंट वन होता है। अब आपको पता है कि भाई इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग होती नहीं है, डेसिमल में मार्क्स आपके आ नहीं सकते, ठीक, आपके होल डिजिट में मार्क्स आएंगे। तो अप्रोक्स यानी कि फोर्टी फोर ले लिया जाएगा। जिन बच्चों के नंबर फोर्टी फोर हैं या फोर्टी फोर से ज़्यादा हैं उन बच्चों को पास कर दिया जाएगा जनरल और ओबीसी में। ऐसे ही अगर हम एस सी एस टी की बात करें तो फोर्टी परसेंट लेना होगा हमें नाइन्टी एट क्वेश्चंस का, तो वो आपका निकल के आता है थर्टी नाइन पॉइंट टू, यानी कि थर्टी नाइन यहाँ पे राउंड फिगर कर दिया जाएगा। जिन बच्चों के नंबर थर्टी नाइन है, थर्टी नाइन प्लस हैं, तो उनको यहाँ पे पास कर दिया जाएगा। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि सारा खेल जब फाइनल आंसर की आएगा उसके बाद ही डिसाइड होगा कि कौन बच्चे पास हो सकते हैं, कौन बच्चे नहीं हो सकते। लेकिन अभी भी मैं आपको यही बोलूँगा, जिन बच्चों के बाउंड्री लाइन यानी फोर्टी फाइव यानी फोर्टी फोर, फोर्टी थ्री, फोर्टी टू भी हैं, तो वो एक बार आप होप ले सकते हो कि फाइनल आंसर की के बाद आपके मार्क्स बढ़ेंगे, ठीक है, ठीक, आप पास कर जाओगे। और ऐसे ही एस सी एस टी जिन बच्चों के मार्क्स thirty eight, thirty nine, thirty seven है, वो भी आप एक बार होप ले सकते हो कि भाई आपका क्लियर होने के काफ़ी चांसेस हैं, ठीक है, काफ़ी चांसेस हैं। बाकी एक बार फाइनल रिवाइज आंसर की आती है तो हम उसको एक बार फिर, फिर से अच्छे से एनालाइज करेंगे, देख लेंगे, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, देश का ख्याल रखिए। कोई भी अगर आपका डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, या मेरा पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है, आप अपने चैनल पे मेन पेज पे जाके वहाँ से लेके मुझको आप व्हाट्सअप भी कर सकते हो। जय हिंद।